दोस्तों, आज के इस Video में रिव्यू करने वाले हैं LG का UQ7350 model का। ये टीवी बजट सेगमेंट का टीवी है, जिसकी Picture Quality काफी बेहतरीन है। इसकी जो डिजाइन है वो बिल्कुल सिनेमैटिक डिजाइन की तरह देखने को मिलती है। साथ ही साथ ये टीवी अंडर 35,000 के आसपास देखने को मिल रहा है, 43 inch का वेरिएंट। अगर आप इस टीवी को परचेज करने का सोच रहे हैं या फिर आपको अंडर 35,000 का बजट का टीवी चाहिए तो इस Video को जरूर देखें। आपको इस Video में मैं बताने वाला हूं क्या ये टीवी आपको परचेस करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, क्या ये टीवी वैल्यू फॉर मनी है या नहीं। आपको सारे सवालों का जवाब इस Video में मिल जाएगा, तो Video को लास्ट तक देखिए। चैनल पे पहली बार आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि रेगुलर अपडेट आपको मिलती रहे। मैं इसी तरह का unboxing and tech related video आप सभी के लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए फटाफट से Video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसके बॉक्स पैकेजिंग को देखें तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रंट में सारे डिटेल मेंशन की गई है, इसका मॉडल नंबर मेंशन किया गया है एंड कुछ फीचर्स को भी यहाँ पे हाईलाइट की गई है। साइड में देखें तो यहाँ पे इसका मैन्युफैक्चर डेट है, एमआरपी, मॉडल नंबर मेंशन की गई है। इसके बॉक्स के अंदर आपको दो टेबल टॉप स्टैंड एंड एक नॉर्मल रिमोट देखने को मिल जाता है। रिमोट को देखें, कुछ इस तरह का रिमोट प्रोवाइड किया गया है जो कि बेसिक सा रिमोट है। इस टीवी में मैजिक रिमोट बॉक्स के अंदर नहीं आती है। ये बेसिक सा रिमोट है जिसमें आपको चार हॉटकी भी दिया गया है, विदाउट वॉइस कमांड वाला रिमोट प्रोवाइड किया गया है। अगर आप इस टीवी में मैजिक रिमोट यूज़ करना चाहते हैं तो मैं Video में आगे बताता हूं किस तरह से आप इस टीवी में मैजिक रिमोट यूज़ कर सकते हैं। आगे अगर टीवी के डिज़ाइन एंड Ports को देखें तो ये थ्री साइड बेजललेस डिज़ाइन के साथ देखने को मिल रहा है। नीचे सेंटर में LG की ब्रांडिंग करी गई है। बैक साइड से अगर देखें तो बॉडी जो है मेटल का दिया गया है। फ्रंट से अगर इस टीवी को देखें तो बिल्कुल बेजललेस डिज़ाइन के साथ दिखती है। लुक वाइज अगर हम इस टीवी को रेटिंग दे 8 आउट ऑफ 10 दे सकते हैं, क्योंकि इसका जो डिज़ाइन है, बिल्ड क्वालिटी है, वो काफ़ी परफेक्ट है। Ports को अगर देखें तो यहाँ पे थ्री HDMI मिलता है, HDMI version 2.1 का सपोर्ट है। साथ ही साथ ये auto low latency mode and eARC को भी सपोर्ट करता है, जिसमें आप डॉल्बी एटमॉस के होम थिएटर को भी यूज़ कर सकते हैं। दो USB port है, RF input, LAN port, AV in and optical का भी ऑप्शन दिया गया है। ब्लूटूथ वर्जन 5.0 देखने को मिलता है, साथ ही साथ एंड वाईफाई वर्जन भी 5.0 दिया गया है, जो कि डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट है। तो ओवरऑल Ports & Connectivity सभी तरह का यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। अगर इसके Picture Quality को देखें तो ये TV VA display with 10 bit FRC DLED panel के साथ आता है, जो कि अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड करती है, जिसमें कलर डिटेलिंग काफ़ी बढ़िया है। कलर के सेट्स भी आप काफ़ी अच्छे देख सकते हैं।
इस टीवी में कुछ निगेटिव पॉइंट्स भी हैं जो कि मैं वीडियो में आगे बताऊंगा। पहले इसके पॉजिटिव पॉइंट्स को जान लेते हैं। इसमें मिलता है अल्फा 5 AI 4K processor generation 5 का, जिसकी वजह से बेस्ट डिटेलिंग देखने को मिलती है। इस टीवी में अगर आप 4K video play करते हैं या फिर आप normal HD, full HD, तो सारे में आपको डिटेलिंग का कमी देखने को नहीं मिलेगा, because इस टीवी में प्रोसेसर काफ़ी अच्छा यूज़ किया गया है। कलर डिटेलिंग की बात करें तो इस टीवी में कलर का सेट्स, कलर डिटेलिंग काफ़ी अच्छे निकल कर आ रहे हैं। एंड इस टीवी की जो ब्राइटनेस है वो मुझे थोड़ा सा कम लगा, क्योंकि इस टीवी में जब एच डी आर कंटेंट को प्ले करेंगे थोड़े से ब्राइटनेस का कमी आपको देखने को मिलेगा। ओवरऑल Picture Quality अगर हम ऐसे देखें तो आपको कोई तरह का दिक्कत देखने को नहीं मिल रहा है। अपस्केलिंग की बात करते हैं तो यहाँ पे अगर आप एच डी चैनल या नॉन एच डी चैनल को प्ले करते हैं तो एच डी चैनल में अपस्केलिंग काफ़ी बढ़िया है। कलर डिटेलिंग, फेस टोन और भी चीज़ें डिटेलिंग वगैरह यहाँ पे सभी चीज़ें अच्छी दिखती है। वहीं पे एच डी चैनल में आपको उतना ज़्यादा अपस्केलिंग नहीं होता है, क्योंकि 4K TV में एच डी चैनल को उतना ज़्यादा अपस्केल नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से आप नॉर्मल कंटेंट को उतना ज़्यादा अच्छे से इंजॉय नहीं कर सकते हैं। एंड इस टीवी में रिफ्रेश रेट की बात करें तो 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है, जिसकी वजह से आप अगर नॉर्मल मूवीज़ वगैरह देखते हैं, फास्ट सीन देखते हैं या फिर क्रिकेट मैच, न्यूज़, ये सभी में आप जो मोशन ब्लर का जो इफेक्ट होता है वो आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। इस टीवी की एक डिसएडवांटेज है, क्योंकि ये टीवी वीए पैनल के साथ आता है, जिसकी वजह से इस टीवी को अगर आप वाइडर एंगल से देखते हैं उस कंडीशन में कलर काफ़ी ज़्यादा वॉश आउट होता है। बट इस टीवी का एक एडवांटेज पॉइंट भी है, क्योंकि ये वीए पैनल है, जिसकी वजह से इस टीवी में ब्लैक्स काफ़ी अच्छे दिखेंगे। एंड आप इसको फ्रंट से देखेंगे तो कलर का जो वाइब्रेंसी है वो आपको काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगा। आगे अगर बात करें इस टीवी में H D R ten, H L G ये सभी चीज़ों का सपोर्ट मिल जाता है, जिसकी वजह से आप O T T content like Netflix, Prime Video, Disney Hotstar पे एच डी आर टेन में मैक्सिमम ओ टी टी कंटेंट को देख सकते हैं। क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ इसमें 9 टाइप का पिक्चर मोड भी प्रोवाइड किया गया है, जिसमें फिल्म मेकर मोड भी है। ओवरऑल मैं Picture Quality के बारे में बात करूं तो यहाँ पे Picture Quality में किसी तरह का प्रॉब्लम नहीं है। डिटेलिंग काफ़ी अच्छा है, कलर काफ़ी अच्छा है। इस टीवी में व्यूइंग एंगल का थोड़ा प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, अगर आप ज़्यादा वाइडर एंगल से देखते हैं तो वहाँ पे इशू देखने को मिल जाएगा। इसके यूज़र इंटरफेस को देखें तो ये टीवी WebOS ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आता है, जो कि 2023 वाला वर्जन है, जिसमें आपको सारे एप्लीकेशन होम स्क्रीन पे देखने को मिलेंगे। ऐप स्टोर भी मिलता है, जिसमें आप अदर एप्लीकेशन को जाके इंस्टॉल कर सकते हैं। इंटरफेस काफ़ी फास्ट है, स्मूथ है, लैग आपको फील नहीं होगा। वहीं पे अगर हम बात करें इस टीवी में, अगर आप सेटिंग वगैरह को ओपन करते हैं तो वहाँ पे थोड़ा सा आपको डिले फील होता है। ये एलजी के सारे टीवी में फील होगा, क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम का ही थोड़ा सा ग्लिच है, जो कि आगे अपडेट के बाद ये फिक्स हो जाने वाला है।
ऐसे ऑपरेटिंग सिस्टम का जो इंटरफेस है उसमें किसी तरह का प्रॉब्लम नहीं है। स्क्रॉल वगैरह करेंगे या एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। साथ ही साथ Apple AirPlay and Apple HomeKit का भी सपोर्ट मिलता है, जिससे कि आप एप्पल के डिवाइसेस को भी ईजिली कनेक्ट कर सकते हैं, या फिर एंड्रॉयड फ़ोन से अगर स्क्रीन मिररिंग करना चाहते हैं तो वो भी ईजिली कर सकते हैं। एंड इस टीवी में मल्टीपल वॉइस असिस्टेंट का भी सपोर्ट है, जिसमें बिल्ट इन एलेक्सा दिया गया है एंड एलजी का खुद का एआई वॉइस असिस्टेंट। तो दोनों असिस्टेंट को आप यूज़ कर सकते हैं। इस टीवी में आप वॉइस असिस्टेंट यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको, क्योंकि इस टीवी में नॉर्मल रिमोट प्रोवाइड होती है बॉक्स के अंदर, अगर आप इस टीवी से मैजिक रिमोट को पेयर करके यूज़ करना चाहते हैं तो वो ईजिली कर सकते हैं। मैजिक रिमोट परचेज करना है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आप सर्विस इंचार्ज से भी इसे परचेज कर सकते हैं। ओवरऑल इसके यूज़र इंटरफेस को देखें तो काफ़ी बढ़िया इंटरफेस है, लैग वगैरह फील नहीं होगा। साउंड की बात करें तो यहाँ पे टोटल आउटपुट 20 वाट का दिया गया है, जिसमें डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट है। साथ ही साथ यहाँ पे साउंड मोड भी काफ़ी ज़्यादा प्रोवाइड किया गया है, जिसमें एआई साउंड मोड भी प्रोवाइड किया गया है। तो यहाँ पे आपको साउंड में किसी तरह का प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा, साउंड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया प्रोवाइड किया गया है। अब आगे बात कर लें अपना ओपिनियन के बारे में। अगर मैं अपना ओपिनियन दूं इस टीवी के बारे में तो फिर आप इस टीवी को परचेस कर सकते हैं, लेकिन कुछ कंडीशन है। आप इस टीवी में मैजिक रिमोट अगर आप परचेस करके यूज़ करें तो फिर ज़्यादा बढ़िया होगा, क्योंकि इस टीवी में बॉक्स में नॉर्मल रिमोट आती है, जिसके वजह से आप इसमें वॉइस असिस्टेंट को यूज़ नहीं कर सकते हैं। एंड मैजिक रिमोट का जो ऑप्शन होता है, आप इसके अल्टरनेटिव अगर टीवी को परचेस करना चाहते हैं तो इसके कंपेरिजन में एक और टीवी है UQ7350 है, वो आपको अच्छे प्राइस में भी देखने को मिलती है एंड वो टीवी आईपीएस पैनल के साथ आता है। चूज कर सकते हैं, आईपीएस पैनल के साथ जाना चाहते हैं या फिर वीए पैनल के साथ, आप दोनों मॉडल को परचेस कर सकते हैं। प्राइस में भी आपको डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं इसी तरह का unboxing and tech related video आप सभी के लिए लाता रहता हूँ। तो मैं मिलता हूँ इसके अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।